15.7 एल्कीन और एल्काइन। अभी हमने एल्केन सजातीय श्रेणी समझी। आइए जानने की कोशिश करें कि द्विबंध अथवा त्रिबंध वाले हाइड्रोकार्बन भी क्या सजातीय श्रेणी बनाते हैं। द्विबंध वाला सबसे सरल हाइड्रोकार्बन एथीन है, जिसे आम भाषा में एथिलीन कहते हैं। एथीन का संरचना सूत्र CH2 double bond CH2 तथा अणुसूत्र C2H4 है। अंग्रेजी में लिखने पर इसके नाम का मूल भाग एथ और अनुलग्न ईन ENE है। यहाँ एथ दर्शाता है कि अणु में दो कार्बन हैं। हम एथीन के किसी भी कार्बन से जुड़े एक हाइड्रोजन को मेथिल समूह से प्रतिस्थापित कर सकते हैं। ऐसा करने पर हमें CH3 CH double bond CH2 प्राप्त होगा। इसे प्रोपीन कहते हैं और इसका आणविक सूत्र C3H6 है। ऐसे हाइड्रोकार्बन जिनमें दो कार्बन के मध्य द्विबंध पाया जाता है, एल्कीन कहलाते हैं। यह स्पष्ट है कि एथीन और प्रोपीन में केवल CH2 समूह का अंतर है। एल्केन की तरह एल्कीन समूह में भी कार्बन श्रृंखला की वृद्धि के लिए हम अंतिम कार्बन से जुड़े हाइड्रोजन को CH3 methyl समूह से प्रतिस्थापित करते हैं। सारणी क्रमांक तीन, एल्कीनों की संघनित संरचना, अणुसूत्र एवं उनके नाम। कार्बन परमाणुओं की संख्या N, संघनित संरचना, अणुसूत्र, नाम, मूल भाग धन अनुलग्न बराबर नाम। N बराबर two, H2C double bond CH2, C2H4, eth धन ईन बराबर एथीन। N बराबर three, H2C double bond CH CH3, C3H6, prop धन ईन बराबर प्रोपीन। N बराबर four, H2C double bond CH CH2 CH3 C4H8, but धन ईन ब्यूटीन। N बराबर five, H2C double bond CH CH2 whole twice CH3 C5H10, pent धन ईन बराबर पेंटीन। N बराबर six, H2C double bond CH CH2 thrice CH3 C6H12। नाम आप भरिए।
सारणी क्रमांक तीन से स्पष्ट होता है कि एल्कीन परिवार के सदस्यों का सामान्य सूत्र CnH2n है। इनमें निकटतम सदस्यों में केवल CH2 का अंतर है, इसलिए यह भी सजातीय श्रेणी है। एल्कीन को नाम देने के लिए भी हम मूल अनुलग्न नियम का पालन करते हैं। मूल नाम से हम एल्कीन की जनक श्रृंखला में उपस्थित कार्बन परमाणु की संख्या दर्शाते हैं और ईन अनुलग्न जोड़ते हैं। इस तरह ब्यूटीन का अर्थ है चार कार्बन ब्यूट वाला एल्कीन। क्या आप छह कार्बन वाले एल्कीन का नाम बता सकते हैं? ऐसा ही कुछ हम एथाइन एसिटिलीन के साथ भी कर सकते हैं। एथाइन त्रिबंध वाला सरलतम हाइड्रोकार्बन है। वे हाइड्रोकार्बन जिनमें कार्बन कार्बन परमाणुओं के बीच त्रिबंध हो, एल्काइन कहलाते हैं। इनके नामकरण के लिए भी हम मूल अनुलग्न नियम का पालन करते हैं। यहाँ मूल नाम से हम एल्काइन की जनक श्रृंखला में उपस्थित कार्बन परमाणुओं की संख्या दर्शाते हैं तथा आइन YNE अनुलग्न जोड़ते हैं। इस तरह प्रोपाइन का अर्थ है तीन कार्बन वाला एल्काइन। दी गई सारणी क्रमांक चार में एल्काइन परिवार के प्रथम तीन सदस्यों के नाम दिए गए हैं। इस सारणी में रिक्त स्थानों को भरिए। सारणी क्रमांक चार, एल्काइनों की संघनित संरचना, अणुसूत्र एवं उनके नाम। कार्बन परमाणुओं की संख्या n, संघनित संरचना, अणुसूत्र, नाम, मूल भाग धन अनुलग्न बराबर नाम। N बराबर two, H C triple bond C H C two H two, eth plus yne बराबर एथाइन। N बराबर three, C H three C triple bond C H C three H four prop धन आइन बराबर प्रोपाइन। N बराबर four, C H three C H two C triple bond C H C four H six but धन आइन बराबर ब्यूटाइन। N बराबर फाइव, इसे भरिए। N बराबर सिक्स, इसे भरिए। सारणी क्रमांक चार से स्पष्ट है कि एल्काइनों का सामान्य सूत्र C N H two N minus two है। एल्काइन परिवार के निकटतम सदस्यों में केवल CH2 समूह का अंतर है, इसलिए वे भी सजातीय श्रेणी बनाते हैं।